आबू धाबी में आयोजित चेंपियन्शिप में नीमज की बेटी ने जीता कास्य पदब शहर पहुचने पर हुआ खिलाडियों का भव्यस्वागत नमस्कार मैं हूँ रिया विपलिवाल आप देख रहे हैं MP7 News नीमज जिले की हर प्रकार की खबरों की जानकारी के लिए आप MP7 News चेनल को सबस्क्राइब जरूर करें देखिया आज की विशेश बड़ी खबर 16 से 20 अगस्त तक UAE के आबू धाबी में आयोजित MMA वर्ड चेंपियन्शिप में MMA इंडिया के राष्टी अध्यक्ष शरीफ बापू एवं उपाध्यक्ष विक्रम शर्मा वह अन्य पदाधिकारियों के साथ 15 सदस्य भारती दल में मध्य प्रदेश की तीन बालिका खिलाडियों ने भाग लिया इंडिया टीम ने कुल पाँच कास्य एवं एक रजक प्रदक्ष प्राप्त किया जिसमें नीमच की जागरी परदेशी ने सानदार प्रदर्शन करते हुए कास्य प्रदक्ष अरजित किया इसके अतिरिक्त नीमज की अक्षिता श्रीवार्ताव इंदोर की आर्य चोधरी ने भी अच्छा प्रदर्शन किया भारती अदल में प्रशिक्षक विकास शर्मा नीमज से ट्रेनर शेलेंद्र यादव का महतपुन योगदान रहा जागवी परदेशी व टीम आजपुन अपने स्वदेश नीमज लोटकर आने पर उनका भव्यस वागत M.M.A. नीमज के संडक्षक संतोष चोपड़ा एवं जीला अद्यक्ष राजा चोड़सिया सुनिल पतेल विरेंद्र यादव गजेंद्र कोकू पुषपेंद्र शर्मा दीपक गर्ग पवन शर्मा गोविंदम विवेक कटारिया दिलिप डुंगरवाल राहुल खंडेरवाल एवं अशोक बागडी आधिप अधिकारियों के साथ टूरिस्ट मोटल कनावटी रोल न अधिटर ये, MP, सेवान्यूस